हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू स्टटी विथ क्रेजी गुरू फ्रेंट्स आज हम द्यादियो सेप्टम 10 ए एंड ए एकजाम की तरफ से जॉब नोटिफिकेशन इस्ट्रेनोगराफर फायरमेन ड्राइबर और कलर्ग उसमें जो 1061 पोस्ट निकला है उसमें हम जो प्लेइलिस्ट बना हुआ है उसमें आप जाका त्यारी कर सकते हैं और आपको हम बताया थे जो करेंट अफ्यर है आपका एकजाम में पिछले 7 या 8 मंथ के पुछे जाएंगे और जम बार्च में एकजाम आपका होगा फरवरी तक आपको देखने को मिल जाएगा तो देख स्कुर तो या थिरी पार्ट में आपको पूरा भरवर्पूर कोस्ट्र दिया जाएगा जो जो अगस्त का VVI कोस्ट और आपको क्या करना है आपको वीडियो के लाश्त थक बने रहे और आप लोग चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजे और कलास को सेर कीज आप लोग वहाँ पे जागा करास आप लोग study with crazy group पे देखें चलिए तो इस्टार्ट करते हैं और ओ से पहले आपको बता दे देखें इस्टेट लेवेल दीजे या इस्टेट लेवेल दीजे या मतलब इस्टेट या सेंट्रल लेवल के जाम देजिए 20 से 30 परसेंट कोस्तन आपको करेंट फेर देखने को मिल जाएगा तो आप लोग समझ सकते हैं तो करेंट फेर आपके लिए कितना महतफुर्ण है तो चलिए स्टार्ट करते हैं अगस्ट 2022 का और उससे पहले आपको बता दे देखें ए नमबर नोट कर लिजे 756486459 आप ए नमबर नोट कर लिज में आपको बहुत सारा कोसन दिया जाएगा और जो करेंट फेर हम आपको पढ़ा रहे हैं पूरा करेंट फेर आपको इबुक के माध्यम से प्रभाइब कर जाएगा तो आपको 70 रूपीज करके इसी नमर पर और प्राप्त कर लिजे उसमें आपको जी के जीएस में जेनरल कोसन लाते हैं महतपूर्ण है तो आप लोग कोसन साई से देखना है भारत और किस देश ने आठ बिलियन डॉलर की हरित हाइड्रोजन फैक्टरी बनाने के साथ समझावता ग्यापन पर हस्ताक्षर किया है तो बताइए कौन कौन है देश भारत है और कौन है देखिए भार सर जो हाइड्रोजन फैक्टरी है हरित हाइड्रोजन जो है तो चल्लिए तो हाइड्रोजन जो हरित हाइड्रोजन है इसका मीनिंग आप क्या समझते और पारह से बताइए का उनुक को हाइड्रोजन और और ऑक्सिजन में तोर ना क्या कहला लाता है है इतना आपको याद रखना इसके बारे में समझ गयें उसके बाद दिखिए एक क्कोशन और आप से पूछ देगा बोले हैं सर भारत मिसर के साथ है समझारता किया है तो भारत की कंपनी का क्या नाम है तो यह क्या नाम है यह आप नुट कर लिजेंग क्या नाम है रिन्यू पावर प्राइवेट लिम्टेड भारत की कंपनी का नाम है जो हरिद हाइड्रोजन फैक्टरी बनाने में मिश्र के साथ समझावता किया है तो इतना आपके लिए महतपुर्ण है तो कोस्टन आप इस तरह सल्व किजिएगा जिस तरह हम आपको बता रहे हैं उसी त किशर किया है बता एंए किसके साथ नीरज साथ अनुबंद किया है तो उसमें कोका कोला जो लिम्का सेवक्ष बोला है ओ कोका कोला में आपको 90 ड्रोफीज और अलोश कर अबलक लोच मतलब क्या है है कि यह 7 बजार में वजूएल करें गी आपको बारे में महत्वपूर्ण जनकादी पता रहना चाहिए नेक्स कोशन पर आते हैं नेक्स कोशन देखें किस देश में 170 करेट का एक दुरलव सूध गुलाबी हीरा खो जा गया है बताइए तो एह हिंदी मेडियम के लिए हिंदी मेडियम स्टूडेंट के लिए है और देखें इसका हम इंग्लिस मेडियम भिला है तो दिकितना मिहनत करना पडता है पूरा टाइपिंग करना पड़ता है तो प्लीज आप लोग यह चानल पर नए हैं क्लाना ही तो करना है तो किसमें 170 कारेट का एक डुललव तो शुदु गुलाबी हीरा खोजा गया है तो कहां देखिए दक्सिन अफिरका में क्या है दक्सिन अफिरका जो महादेश है उसे में आपको जो अंगोला है याद रखेगा-थ तो कहां पर अंगोला में तो इसको नूट कर लेजेगा अंगोला में 170 काड का एक दुरलब पुछ देगा तो किया नाम नाम रोज नाम नाम दिया गया dhulu रोज प्तानस नाम रोज नाम दिया गया तो रोलु रोज नव दिया गया और आपको बता देडते तेंसौत वर्षों में सबसे बारा मिलने बाला जो गुलाबी हिरा है वही है कौन है दा लूलू रोज कहां पे खो जा गया है तो अंगोला में खो जा गया है तो इतना आपको जानना जरूरी है next question पर आते हैं next question देखें ещё question tasty फीवीasına को संब ब्रबिंगम जो commonwealth 2022 में हुआ है एक question आपको देखने को मिल जाएगा याद रखेंगा देखिये जी ोसर बताते हैं उसी तरहап कोसर पूशे जाते हैं देखें बर्बिंगम commonwealth फोल्ट गेम्स के महिलाव ल्प्टिंग के फॉर्टिञटीन वहार वर्ग 被 किसे फॉर्टीन फकोंवेट पैडल जी नों जीता है चाहिए मिल जानते एक मिले जाए मीरा बाय चानू का समंध की सराजे से कहाँ से मनीपूर क्या आएंप देखने को मिल जाता है इतना आपको बारे में जानना जरूर है उसके बाद दिखिए बधिया सर जो common wealth game वहा था जो common wealth games हुआ था कब से कब तक हुआ तो आपको कितना बता दिये के कप्टन कौन है तो मनपिरीथ सी इंदे वुद्गाता सेमारों में कौन थे पीवी सिंधु और मन पिरीथ याद रखेगा उसके बाद क्वेस्वन आपसे पूछा जाएगा समापन में कौन थे बताईए समापन में थे आपका अचनता सरत कमल जो की टेबल टेनिस ख़िला रही हैं और निकहत जरीयं थे प्लरीले का कर्शा की ह aika हैक किसे कंपनी का बैस्तर बनाए तो इतना आपको जानना जरूरी है तो इतना आपको याद रखेगा समझ गए तो उल्गातन और समापन में जिसका नाम बता दी है आप नूट कर लिजेगा उसके बाद देखिए इसमें भारत का अस्थान आप से पूछ देगा भारत का अस्थान चौथा है फोर्थ नमबर जीता जेतता है तो बॉल्टो इसर फरस्ट पैलेष पर कौन है बताएं फर्ष्ट पैलेष पर अस्थ्र आ अस्थान पर है उसके भाध के भारत फोरता स्थान पर हैं तो क्या इस तरह पूछेंगे नहीं देखिए आप से पूछेगा टोटल कितना मेटल जीता तो 61 मेटल जीता तो इतना आपको याद रखना है उसमें से 22 गोल्ड जीता ओके उसके बाद आपको फिप्टिन सिल्वर जीता और जो सेश बचा उसके बाद कितना बच गया 23 बचा 23 ब्रोंज जीता तो इतना आपको याद रखना यह भी भी आई है तो यह नोट कर लिए टोटल 61 पहले टोटल 61 पदक जीता भारत जो की चौथे अस्थान पर रहा 22 गोल्ड फिप्टिन सिल्वर और 23 ब्रोंज जीता है तो इतना आपको बारे में जानना जरूरी है नेक्स कोशन प्याद है नेक्स कोशन देखें भारत के नए मतदाता संसुधन का अनुसार अब कितने वर्स के मतदाताव को मतदाता सुची में जोर्ने के प्रस्ताव को मन्जूरित दे गई है बताएं याद रखेगा है यह कोशन आपको देखने को मिल जागा 17 वर्स मतलब 17 वर्स समयगे ना 17 वर्स तो जीसतर हम बता रहे हैं को इस तरह सल्व कीजिए अगस्त का स्टाट किये हुए है और अगस्त का इसी तरह आपको पूरा पूरा खतम कर देंगे उसके बाद सेप लिए थोरी परहाद देंगे उसके और कोसा नाम आपको करवाद देंगे गया है सब्सक्ता ना मतदाता सुची में नामज़र्वा सकती है पहले क्या था जब 18 वर्स होता था तक अपते मतदाता सुची में आपका नाम जुरबाल लीजिए और 18 वरस में जाते जाते आपका मतदाता सुची में पहले जुरा रहेगा तब आप जाका क्या करवाए सकते हैं भोट दे सकते हैं voting कर सकती यह देखिए सेवेंतीन वर्समें आपको वोटिंग अधिकार नहीं है वर्समें आपको वनली फर क्या हो तो मतदाता सूची में नाम जिर्भा सकती है देने का यहां आपको आतना जidänा जरूरी है इसके तरह त्यारी करते रहें किस तरह त्यारी करते रहें भी तुर्णन है क्वे में किन देश को सद्धता परदान कि तो त्या याद लगा क tout 3 देस मैं आपको याद रखना है और आपसे पूछ देग tale किश को ड्वारा सदस्तापरद्धा लोग करना है तो और याद कौन खर 750 घर क्या है उजबेकिस्तान है और आईबरी कोश्ट तोटल नंबर आप जो सदस्य कितने हो गए है पता यह 108 हो गए है तो इतना आपको जानना जरूरी है उसके बाद देखें आइसीजी का हेटकाटर आप लोग जानते हैं कहा पर हैं दुबई में हैं और चेयर्मन कोन है प्ष्णतल ईजरूरात में ज़रूरिंग्रट पर आते हैं एकिनर बहुते हैं आप110 गृत। स्टूडेंट में मतलब असनातर का डिगरी ले सकते हैं और इंगलेंड का इस पर सम्झावता किया गया है इतना आपके बारे में जनकारी जरूरी है देखिए इसमें क्या होगा हजारों इवाओं को फायदा मिलेगा डिगरी लेने में आपको इतना समझ गया है और बताते हैं इससे क्या होगा यह अस्तर और उनके समान जो असनातक है या परासनातक है सभी डिगरी को अब भारत में भी मनेता दी जाएगे जो ब्रिटिन में इस्टुडेंट ले लिए जो ब्रिटिन में ले लिए हैं उसको भारत में भी मनेता दिया जाएगा और ब्रिटिन के जो इस्टुडेंट है जो दिगरी इडिया में लिए हैं उनको ब्रिटिन में भी मनेता दिया जाएगा तो इतना आपको बारे में जानना जरूरी है दे तो इसके द्वरत शुरू के गई याद र्खेयां ये याद के दीने से कोशन आपको किने को मिल जाता है तो जारखंडD RAIJ에 के मुक्षय मंत्री कौण है बताइए जारखंडD RAIJ 네 जो मुक्षय मंत्री हिमंत्- phones 11 teeth जीने मुख्य मंत्री शारती जोजना की मुख्ये सार्फियोजना की सुरुवात की हैं इतना आपको जाना है बोली आसर क्यों सुरुवात किया गैंगा इस बताइए इस अंतरगत जो दिगरी पराप्त जो हुआ है मतलब मतलब शात्र शात्र आये हैं उनको रोजगार प्राप्त करने के लिए बिभीन परतियोगी परिक्षाओ की त्यारी के लिए निहसुल को कोचिन की सुविधा परदान की जाएगी किस में मुख्य मंत्री सार्थी योजना की अंतरकत और किस ने लॉंच किया आपको बता दे हम पर पर शिक्षन दिया जाएगा जरकंड के इतना आपको बारे में जानना ज़्रूरी है जरकंड के अभी वर्तमान में जो गवर्नर बनें है क्यों बताएगा बताएगे फिस दिन पहले ही राष्टपती द्रववदी मुर्मूजी के द्वारा मतलब बहुत सारे स्व्य ए गए हैं और ट्रांसफर किए गए हैं तो आपको जैसे जैसे स्टेट आएगा आपको हम बताते जाएंगे एक बार बताएंगे तो आप लोग को थोड़ा करना करना पर जाएगा देखिए जहारखंड राज्य का गवर्णर कौन है बताइए तो नोट कर लीजिए कौन है गवर्णर कर आए चरूर करना करेंैंगे तो किस राजय सरकार के द्वारा मुख्य मंत्री नास्था एवजना शुरू किया गया है तो आपको बताया थेली यह कौने शकर नोड़ा सरकार देखने को बहुत सारे स्टुदेंट है आप लोग बच्पन में आप लोग जानते ही होगे जब आप फिप्ट कलास में शिक्स कलास में फॉर्थ कलास में थे तो क्या होता था कलास के लिए नो बजे या दस बजे जब कलास का या सेवेन अकलाग जितना भी स्कुल का टाइमिंग सब का अलग लग होता था प्राइबेट और स्कुल और स्कुल घए और स्कुल चले जाते हैं तो इसलिए जो तमिलादू के जो मुख्य मंत्री एकौन है उनके दौरा मुख्य मंत्री नाष्टा योजना लौंच किया गया है उसमें जो छातर स्कूल जाएंगे तो वहां उनको भोजन परदान के जाएगा वह इतना आपको जानना जरूरी है उसमें क्या होगा देखे उसमें जो होगा छात्रों को सब्सक्राइब नाष्टे का पक कने मिलादू के गवर्णर कोन है बताई यह तमिलादू की गवर्णर आर एन रवह है कौन है आरन रव दो अ करेस्ब प सकते हैं नेक्स कॉस्षेन बर्मिंगम कौमन वेल्ट गेम के महिला जुडो के फोटी 48 kg भार्ग वर्ग में किस ने सिल्वर मेडल जीता है किसने सुसीला देवी को समंद किस ऐसे ऐसा कुष्छ पूछा था आप लोग अपर देखने एकजाम में देखें होंगे बेद्धान सभाब बैठकू के मामले में पर रहा है क्यों कुछ रहा है आप लोग जान गए होगे कुरोना वायरस के कारण जब रहा है तो अन्लाइन काम हो जाता था था और कियों तो इतना आप याद रखेगा ये थोरा चाहिए याद करने का तरीका बता दिये समझ गया तो इस तरह याद रखेगा इसलिए सबसे ज्यादा जो बैठक हुआ था बिधार सबाब बैठक जो पुआ था केरल राजे में हुआ था तो कितना बैठक हुआ था बताइए 61 दिन स्थान किसका है तो सिकेंद अस्थान आपका ओडिशा का है और ओडिशा का सी एम आप जानते होंगे नवीन पटनायक जी है और त्वर एश्थान किसका है और कर्नातक में फूर्टि दिन हुआ था तो इतना आपको समझाईएगा उसके बार देखिये बोलिएगा जो ईह जो एरेंकिंग जारी किया गया था तो कौन सी संस्था के दवारा रेंकिंग जारी जाता है तो ऐसा फेसर मुलेस संथा है और भी सपपरम यह जगा जित्वारा ृपोर्ट है यह और केलर राज्य Shỉ चाहस पर रहा था। सब्सक्राइब कारगिल के क्या है ड्रास सेक्टर की पॉइंट 5140 पहारी को क्या नाम दिया गया है तो क्या नाम दिया गया है पताइए गन सब्सक्राइब करेंट नाम दिया गया है तो क्या नाम दिया गया है इसका गन हिल दिया गया है याद रखेगा और कारगिल कभ हुआ था बताइए 26 जुलाई 1999 को हुआ था और इसी दिन मतलब यहाँ पे बिक्रम बात्रा ने तिरंगा लहराया था वहाँ पे जीत का जस्न बनाये थे समझ गया है और यहाँ पे जो पॉइंट 5140 जो पहारी है उस पर कवजा कर लिये थे तो इतना आपको बारे में जानना जरूरी है और ने किस राज सरकार ने स्वामी विवेका नंद युवा सक्ति योजना का सुभाराम किया है तो किस राज सरकार ने बताईए करनाटक राज सरकार ने करनाटक के जो सीम है कौन है बोसाब राज बोम्माई है उन्होंने स्वामी विवेका नंद युवा सक्ति योजना का सुभा कया नहीं है इसका बिए इसका जो है कोई भी इर्जना लाया जाता तो इतना प्रवाय का इसकती बार जाना करना यह न पूरिज़ें करना दिया जाएगा या फेंजु़ों सहयता समूह हो यह वडितोién पूऑrose इसी में गया यह बजारों के साथ जो युवाओ है पांच लाक युवाँ है उनको जोरा जाएगा यह दखेगा तो वहां से जो युवाँ है रोजगार प्राप्त कर सकते हैं तो समझ गया है और आपको बता देखें करनाटक का जो मुख्य मंत्री आपको बता दिए बस्वराज का पूरा करेंट फिर पूरा बिसेस जो सिर्फ कोस्तन बता के और एंसर बता देना नहीं है पूरा आपको जनकार इसी तरह परदान के जाएगा तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आप लोग चैनल पे नए है तो चैनल को सब्स्राइब कर देजिए और यादि इबुक लेना चाहते हैं तो इबुक आप प्राप कर सकते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं थैंक्यू